मत्यप्रदेश के रिवाजिले में एक बार फिर फरजी डॉक्टर का मामला प्रकास में आया है बताया जाता है कि सिविल लाइन थानांतरगत अमर लोज में पुलिस वा सास्त भी भागवा तैसिल दार की छापा मार कारवाही हुई है सूत्रों से जानकारी मिली की सहर में कुछ लोग बाहर से आकर होटलों में किराये से रोम ले कर दवाया देते हैं जो की पूरी तरह से फरजी और गरीब लोगों को अपने चंगूल में फसा कर पैसा वसूलते हैं इस समंध में दो-तीन होटलों में पता किया गया तो अमर लोज में जानकारी मिली की यहां दो लोग हैं जो की सतना से आये हुए हैं पकड़े गए लोगों में पुरसोत्तम यादव और प्रतीक मिस्त्रा हैं इनके पास से एक बैग में विटारी की कुछ गोलियां, बीपी मसीन, सुगर मसीन जैसे कुछ सामगरिया मिली हैं पकड़े गए आरोपियों को थाने भेज कर जेल भेज दिया जाएगा पुरसोत्तम यादव एक प्रतीक मिश्रा करके ये लोग एक बैग में दवा लिये हैं, हरी मटा, लाल मटार, पाउडर, एक सुगर जाच करने के मसीन, एक बीपी मसीन कूल जलूल, किसी से 700 रुपए, किसी से 500 रुपए, इनके डारिम लिखा, किसी से 12 सु रुपए, इस तरह का पैसा ले रहे हैं ये बहुत ही गलत बात है, लोग के जीवन के साथ खिलवाल कर रहे हैं, ऐसे लोग को अपने शहर में बिलकुल पनाह देने के आस्रे देने की जरूरत कता ही नहीं है, इनके पार ना कोई डिगरी है, ना कोई दवा है, फालतू के लोग हैं, इसलिए इन पे छापा डाला ग उनकी निगरानी की जा रही पता किया जा रहा है, पता चलते हैं उन पे भी कारवाई की जाएगी, जब्त इनके बैक भर दवाईयां हुए है, जब्त उसके शूवर की मसीन, छोटी से ब्लड पेसर की मसीन है, और तवा बहुत सारी मटर है, लाल मटर हारी, अब इनको वी कांप्लेक्स बगेर है और बिटामिनी टैबलेट इस तरह की सामान बिटामिन की टैबलेट अलोपाइथी वाली बरामत हुई अन्य तो दवाई अलोपाइथी वाली बरामत नहीं